स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom Affective study में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा5 गणित_अभ्यास14, ठीक है ना, ज्यामिति कोण Angle भाग 2, ठीक है ना। भाग 1 में हम लोग पढ़ चुके हैं, अब भाग 2 पढ़ेंगे। इसमें दिया हुआ है तीसरा कि निम्नलिखित आकृति को देखकर बताइए कि कौन सा कोण किस प्रकार का है। मतलब कौन सा कोण किस प्रकार का है, मतलब कोण का हम लोगों को नाम लिखना है। क्या करना है हम लोगों को, इस कोण का सभी के नाम लिखने हैं। अब देखिएगा इन कोणों के नाम लिखने के लिए, जैसे दिया हुआ ख क ग। अब ख कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे, अब क कहाँ पे, यहाँ पे, अब ग कहाँ पे, यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे ख क ग, ये वाला Angle ही पूछ रहा है, यहाँ से इस तरीके से जो गया है इसको ही पूछ रहा है। तो एक बात ध्यान रखिएगा, चांदा आप रख लीजिएगा और चांदा को रखने के बाद सीधे इस पॉइंट पर रखिएगा और सीधे रखिएगा। ये देखिए क्या बन रहा है हमारा, इधर से अगर स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखिएगा तो समझ में आएगा। यहाँ पे जब स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ से, तो यहाँ पे क्या कोण बन रहा है आप देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 10 है, 20 है, 30 है, 40 है, 50, ये 50 डिग्री का बन रहा है। 90 से क्या है, छोटा, तो जब 90 से छोटा है तो क्या हो जाएगा हमारा, न्यून कोण। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम लोग इसको, न्यून कोण। क्या हमारा है, न्यून, ठीक ना, न्यून कोण, न्यून कोण, ठीक है। उसी प्रकार से दूसरा आप देख करके भी बता सकते हैं, ये देखने से ही लग रहा था कि 90 क्या होता है, सीधा होता है, और ये 90 से छोटा है, 90 से छोटा है तो क्या हो जाएगा हमारा, न्यून कोण। अब देखिए दूसरा हमारा दिया हुआ है ख क घ, तो देखिए ख हो गया, क हो गया और घ। तो देखिए ये क्या हो जा रहा है, ख क घ, यहाँ पे एक 90 से बड़ा हो जा रहा है, 90 इजी के बीच में आएगा, ये 90 से बड़ा हो जा रहा है। आप चाहे तो इसको रख सकते हैं, जैसे यहाँ पे हम लोग लिख दिए, रख दिए, और रखने के बाद ये सीधी लाइन मिला लिए। मिलाने के बाद देखिए ये 90 डिग्री यहाँ पे है और ये घ वाला जो कोण है इस साइड है, मतलब ये 140 पे आ रहा है, 90 से बड़ा है ना। तो जब 90 से बड़ा होगा तो हमने क्या लिखवाया है पिछली वीडियो में, जो लोग नहीं वीडियो देखे हैं वो जा करके पीछे का वीडियो देखेंगे तभी समझ में आएगा, ठीक है ना। उसमें मैं बताया हूँ कि कोण कैसे है, किस तरीके से बनता है, तो वो जा करके पहले पिछली वीडियो को देखें तब जा करके कमेंट करेंगे। कोई भी इस तरीके से बीच में कमेंट नहीं करेगा कि सर नहीं समझ में आया, ठीक है ना। शुरू से देखते नहीं है, बीच में देखेंगे और बोलेंगे समझ में नहीं आ रहा, तो आप लोग जा करके उसको देखिए फिर समझ में आएगा, अगर नहीं आएगा फिर बोलिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये क्या हो जा रहा है हमारा, 90 से बड़ा हो जा रहा है, 90 से बड़ा हो जा रहा है, इसका मतलब इसको क्या लिखेंगे हम लोग, अधिक कोण। क्या हो जाएगा हमारा, अधिक कोण, क्योंकि 180 से छोटा भी है तो इसको लिख देंगे हम लोग अधिक कोण। यहाँ पे हो जाएगा अधिक, ठीक है ना, अधिक कोण। अब देखिए यहाँ पे तीसरा ग वाला दिया हुआ है, ख क और यहाँ पे च दिया हुआ है, ख ठीक है ना, क और सीधे च दिया हुआ है। तो सीधी अगर एक लाइन खींच देते हैं इस तरीके से तो क्या हो जाएगा हमारा, इस तरीके से रहेगा तो 180 डिग्री हो जाता है, 180 डिग्री। अब 180 से भी नीचे चला गया है तो 180 से भी बड़ा रहता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, बृहत कोण। तो क्या हो जाएगा हमारा, बृहत, ठीक है ना, कोण। आप चाहें तो इसको नाप सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बस इसको लिख दीजिएगा कि क्या हमारा बृहत कोण, देखकर ही बताना है, देखकर बताओ। तो देख लिए आप, यहाँ पे एक सीधी लाइन खींच दिए तो ये सीधी लाइन को क्या बोलते हैं, ऋजु कोण बोलते हैं। सीधी लाइन होती है तो उसको क्या बोलते हैं, ऋजु कोण बोलते हैं। और जब उससे 180 मतलब 180 डिग्री को ऋजु कोण बोलते हैं, 180 से बड़ा है, 180 से बड़ा है तो क्या हो जाएगा हमारा बृहत कोण, ठीक है ना। दूसरा घ वाला दे दिया हमारा कि ख क च, मतलब ख हो गया, क हो गया और च सीधे इस साइड, मतलब कि छ, सॉरी छ इधर मुड़ा मुड़ा दिया, मतलब 180 हो गया, 180 से भी बड़ा है तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा बृहत कोण, बृहत, ठीक है ना, कोण, ठीक है ना, बृहत कोण। इस तरीके से इसको आपको बनाना था, आपको बस देखना है और बताना है कि कौन सा कौन सा कोण है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको देख के कर लेंगे। अब चलते हैं हम लोग इसके अगले सवाल, चौथे सवाल को, और देखते हैं कि चौथा सवाल है कैसे। चौथा सवाल हमारा दिया हुआ है कि चांदी की सहायता से निम्नलिखित माप के कोण खींचिए, ठीक है ना, जिसमें से 30 डिग्री दिया हुआ है, 360 डिग्री दिया है, 90 डिग्री दिया है, 140 डिग्री दिया है, 170 डिग्री दिया है, 180 डिग्री दिया है, 200 डिग्री दिया है, 270 डिग्री दिया है। अपनी किताब को आप खोल के बैठिए, उसमें सारा डिग्री दिया हुआ है, उसमें से देखिए, ठीक है ना। मैं बोल रहा हूँ इसमें 30 डिग्री का पहले मैं बताऊंगा, सारा का बताऊंगा, लेकिन पहले 30 डिग्री का बताता हूँ, क्योंकि क हमारा क्या है 30 डिग्री। तो 30 डिग्री का बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक स्केल और एक चांदी की जरूरत पड़ेगी। आप दोनों में से अगर मान लीजिए आपके पास स्केल नहीं है तो आप चांदा से भी काम चला सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन आप दोनों रख लीजिएगा, आपको सही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाता है कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन खींच लेते हैं। यहाँ पे एक लाइन खींच लेते हैं क के लिए। मान लीजिए कोई भी कितना हो सेंटीमीटर के, क्योंकि सेंटीमीटर का नाम ले रहा तो कोई भी सेंटीमीटर का एक लाइन खींच लेंगे। मान लीजिए पॉइंट दे दिए और यहाँ पे एक छः सेंटीमीटर का लगभग लाइन खींच लिए, या फिर छः नहीं तो आठ या सात भी खींच सकते हैं, सात सेंटीमीटर का। अब ये सात सेंटीमीटर का इस तरीके से सीधा एक लाइन खींच लिए, ठीक है ना, ये छः सेंटीमीटर, ये सात सेंटीमीटर, आप दोनों में से कोई भी खींच सकते हैं, ठीक है ना। अब आप चाहें तो आप इस साइड भी चांदे को रख सकते हैं। देखिए ये जो 180 डिग्री वाली लाइन है ना, ये सीधी इस लाइन पे होनी चाहिए और ये जो बीच में दिया हुआ ना, ये एकदम पॉइंट पे होना चाहिए। आप यहाँ से नापें चाहे यहाँ से नापें, एकदम बीच में होना चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए इसको करते कैसे हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे हम लोग पॉइंट लगा लिए ये पॉइंट पर, ठीक है ना। अगर हम लोग जिधर से स्टार्ट होती है लाइन उधर से गिनती स्टार्ट करते हैं। किधर से गिनती स्टार्ट करेंगे, अगर हम लोग यहाँ पे चांदा रखे हैं, ध्यान से देखिएगा, चांदा रखे हैं, ये सीधी लाइन पे है एकदम, ये यहाँ से एकदम सीधी लाइन पे है, तो यहाँ से जीरो, यहाँ से स्टार्ट है ना, तो जीरो से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि लाइन इधर है ना, लाइन से इधर, तो इधर से स्टार्ट करेंगे। एक देखना दस बीस तीस, कितने डिग्री का बोला है, तीस डिग्री, तीस डिग्री के सीधे लाइन पर यहाँ पे ले जाकर और ये पॉइंट खींच देंगे, यहाँ पे एक पॉइंट बना देंगे, पॉइंट बन गया। अब कुछ नहीं करना, आप चाहें तो स्केल लें या फिर चांदा से ही इस तरीके से करके के एक लाइन खींच देंगे, ठीक है ना। एक लाइन को क्या करेंगे हम लोग, ड्रॉ कर देंगे या खींच देंगे, ठीक है ना। इस तरीके से आप खींच दीजिएगा। खींचने के बाद ये जो कोण बन जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा तीस डिग्री का, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा तीस डिग्री, ठीक है। इस तरीके से इसको आपको बनाना था। आप चाहें तो इसका नाम भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिख सकते हैं क, यहाँ पे हो जाएगा हमारा ख, और यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा ग।
क ख ग, ये क्या हो जाएगा हमारा, ये कोण बन गया तीस डिग्री का। दूसरा मान लीजिए 360 डिग्री का बोला है, कितने डिग्री का बोला है, 360 डिग्री का। तो 360 डिग्री का भी हम लोग ऐसे बनाएंगे, जैसे ख वाला सवाल दिया हुआ है, इसमें बोला हमारा 360 डिग्री का कोण बनाने के लिए। तो 360 डिग्री में सबसे पहले एक लाइन खींचना होता है। हमने बताया है कि चाहे आप चांदा से खींच सकते हैं या फिर स्केल से भी खींच सकते हैं, क्योंकि वो नाप नहीं बोला। अगर बोलता कि छः सेंटीमीटर का लाइन खींचे तो छः सेंटीमीटर का खींचते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ से एक पॉइंट लगा दिया, यहाँ पे एक पॉइंट लगा दिया और यहाँ पे इन दोनों को खींच दिया, एक लाइन खींच दी है, ठीक है ना। अब पॉइंट हम चाहें तो यहाँ पे भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। ये हो गया। अब बोल रहा है ये 360 डिग्री का खींचना है, 360 डिग्री। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे यहाँ पे, और इस तरीके से खींच लिए सीधा, ठीक है ना, इस तरीके से। तो देखिए हमने बताया था कि जिधर से लाइन स्टार्ट करते हैं उधर से खींचते हैं, मतलब देखिए ये पूरा का पूरा अगर यहाँ से इधर लाइन है ना तो यहाँ से जीरो स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना, जीरो यहाँ से। अगर ये पॉइंट इधर रखते हैं ना तो इधर से स्टार्ट करते हैं, इधर लाइन होता है उधर से स्टार्ट करते हैं, जीरो यहाँ पे है तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, इस तरीके से गिनती आते हैं। और फिर यहाँ से रख रहे हैं तो इधर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे लाइन सीधी में होनी चाहिए और एकदम सीधी में होनी चाहिए, ठीक है ना, थोड़ा भी इधर उधर नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखिए एकदम सीध में, ठीक है। तो इस तरीके से आपको रखना है। अब देखिए कितना हो जाएगा हमारा, इस तरीके से एक राउंड लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा 180 डिग्री, जो कि यहाँ तक आया 180 डिग्री, ठीक है ना। अब दूसरा इसको क्या कर देंगे, घुमा देंगे। अब घुमाने के बाद भी क्या करेंगे हम लोग, फिर से गिनती गिनेंगे उसी सीधी लाइन से, और गिनती गिन के क्या करेंगे हम लोग कि 180 फिर जाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि 180 और 180 क्या हो जाएगा हमारा 360। फिर एक बार घूम के आएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे 100 बन जाएगा। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि ये पूरा जो गोल गोलाई में बनेगा वो क्या हो जाएगा हमारा 360 डिग्री का हो जाएगा। आप चाहें तो इसको गोल कर सकते हैं। अब गोल करने का तरीका वही है, आप चांदा लगाइएगा, ठीक है ना, यहाँ पे हम चांदा रखते हैं, ठीक है ना, चांदा रखते हैं और इसको हम लोग गोल कर लेते हैं। मतलब कहने का मतलब ये हो जाता है कि आप सीधे इस तरीके से भी करके और यहाँ पे और लिख सकते हैं कि ये 360 डिग्री का है। कितने अंश का है, 360 डिग्री का है। कितने अंश का हो जाएगा, 360 डिग्री का, पूरा टोटल 360 डिग्री का। इस तरीके से इसका इतना ही गोल बना तो इसका मतलब 30 डिग्री, ये पूरा गोल हो गया मतलब 360 डिग्री। इस तरीके से इसको आपको बनाना था। अब देखिए दूसरा हमारा 90 डिग्री का, जैसे कि हम लोग इसमें देख लेते हैं ग को, ठीक है ना, क हो गया, ख हो गया और ग को अब देखते हैं। ग वाले में दे दीजिए हमारा 90 डिग्री, कितना बोला हमारा 90 डिग्री, ठीक है ना, 90 डिग्री। तो देख लीजिए हम लोग सबसे पहले 90 डिग्री के लिए एक लाइन खींचते हैं, चाहे कोई भी डिग्री बनाना हो, सबसे पहले एक क्या होती है हमारी लाइन होती है, ठीक है ना, बेस लाइन जिसको बोलते हैं हम लोग, एक लाइन खींच लेंगे, पॉइंट लगा देंगे यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है ना, यह पॉइंट बनाएंगे ताकि हम लोग जो बीच वाला पॉइंट इसी के जस्ट इस पे या इस पे होना चाहिए। आप चाहें तो इधर भी रख सकते हैं, चाहे तो इधर भी रख सकते हैं, ठीक है ना, आपको जिधर सुविधा लगे। हमको इधर दिखने में अच्छा लग रहा है कि इधर मतलब कि दिख जाएगा आप लोगों को, इसलिए मैं इधर रख ले रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाता है कि ये हो जाएगा हमारा जीरो, ठीक है ना, ये जीरो। अब इधर से लाइन गिनती स्टार्ट करें क्योंकि लाइन इस साइड है ना, अगर लाइन इस साइड इसको रखेंगे तो लाइन इस साइड हो जाएगा, तो इस साइड से गिनती स्टार्ट करेंगे, लेकिन लाइन इस साइड हो गया, इसका मतलब गिनती हम लोग किधर से स्टार्ट करेंगे, इस साइड से। अब देखिए कितना अंश का कोण बनाना, नब्बे डिग्री का, मतलब देखिए जीरो से दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, नब्बे जस्ट सीधे में यहाँ पे एक पॉइंट लगा देंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे एक पॉइंट लगा देंगे एकदम सीधे में, और इसको जस्ट इससे क्या करेंगे हम लोग, मिला लेंगे। इससे क्या करेंगे हम लोग, मिला लेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे तीन सौ साठ में मिलाए क्यों नहीं, भाई इसी पर जब इसी लाइन पे आ रहा है ये पॉइंट यहाँ पे, तो तीन सौ साठ को कैसे मिला पाएंगे, इसीलिए इसको नहीं मिला पाए, ठीक है ना। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा हमारा, ये नब्बे डिग्री, ये क्या बन के आ गया हमारा नब्बे डिग्री। इसी तरीके से आपको सारे कोण बनाने हैं, इसी तरीके से आपको क्या करने हैं, सारे सारे कोण बनाने हैं। चलिए हम लोग एक बार घ को भी देख लेते हैं कि बनता कैसे है। घ घ दिया हुआ हमारा एक सौ चालीस डिग्री, मान लीजिए यहाँ पे दे दिया हमारा घ, ठीक है ना, घ दे दिया हमारा एक सौ चालीस डिग्री, एक सौ चालीस डिग्री। अब एक सौ चालीस डिग्री दिया है तो सबसे पहले एक लाइन खींचेंगे, ठीक है ना। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, एक लाइन खींचते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देख लीजिएगा, एक लाइन खींचेंगे इस तरीके से, ये हो गया हमारा एक लाइन, ठीक है ना। ये पॉइंट बना लेंगे दोनों के पॉइंट रखने के लिए, ठीक है ना, एक सौ चालीस डिग्री। अब इधर रख लेते हैं, ठीक है ना। जब इधर रखे हैं तो गिनती किधर से स्टार्ट होगी बताइएगा आप लोग, गिनती किधर से स्टार्ट होगी, गिनती हमारी इधर से स्टार्ट होगी कि लाइन इस साइड है। लेकिन अगर यही इस साइड रखते हैं तो गिनती किधर से स्टार्ट होगी, इस साइड से स्टार्ट होगी, ठीक है ना, इधर से स्टार्ट होगी, इधर से, ठीक है। तो गिनती हम लोग इधर से स्टार्ट करते हैं। देखिए दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस यहाँ पे इसके जस्ट सीध में यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे। क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे बिंदु लगा लेंगे पॉइंट, और इसी को इससे हम लोग क्या करते हैं, इससे यहाँ से पकड़ के इसको मिला देंगे, ये मिला देते हैं इस तरीके से। जब ये मिल जाएगा तो यहीं पे क्या बन जाएगा हमारा एक सौ चालीस डिग्री का कोण। इसी तरीके से आपको कोण को बनाना है, ठीक ना। ये हो जाएगा हमारा घ, घ के बाद आ जाएगा हमारा च। अब च वाले में भी जस्ट इसी पर हम बना देते हैं च को, देख लीजिए। जैसे मान लीजिए ये तो हो गया हमारा घ, और एक यही लाइन इसी तरीके से एक लाइन खींचेंगे। लाइन खींचने के बाद इस कोण को रखेंगे, इस तरीके से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद देखिए, मिलाने के बाद एक सौ चालीस तक तो हमारा यहाँ तक आया है एक सौ चालीस तक, और एक सौ चालीस के बाद एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर हमारा पॉइंट यहाँ बन रहा है, तो इसको यहीं पे मिलाएंगे और इसको ये बिंदु से इस बिंदु को मिला देंगे। जस्ट ये क्या हो जाएगा हमारा, ये बन करके आ जाएगा आपका एक सौ सत्तर डिग्री। मतलब ये पूरा कोण यहाँ से यहाँ तक का क्या हो जाएगा हमारा एक सौ सत्तर डिग्री। यहाँ पे क्या लिख देंगे हम लोग, एक सौ सत्तर डिग्री। बात समझ में आ गया। तो इस तरीके से एक सौ सत्तर डिग्री इसी में हम बना के दिखा दिए आप लोगों को। लेकिन आप लोगों को लग रहा है तो दूसरे जगह आप लोग बना करके हमको बताइएगा कि बन गया आप लोगों से कि नहीं, ठीक है ना। अब हम चलते हैं घ के बाद, यहाँ पे घ के बाद च भी बता दिए। अब हम लोग अंक, मतलब छ देखते हैं, ठीक है ना। तो छ देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए छः छः छत्ता वाला, यहाँ बोला एक सौ अस्सी डिग्री बनाने के लिए। एक सौ अस्सी डिग्री के लिए सेम वही करना है, एक लाइन खींचिएगा। क्या करेंगे हम लोग, एक लाइन खींच लेंगे, इसमें दो पॉइंट बना लेंगे, एक इधर और एक इधर। आप चाहें तो इस साइड भी रख सकते हैं और चाहें तो आप इस साइड भी रख सकते हैं। इस साइड रख लेते हैं, ठीक है ना। इसको सीधे रख देते हैं और इसको मिला लेते हैं, ठीक है ना। आप लोग सोच रहे होंगे इस साइड क्यों नहीं रखें, इस साइड इसलिए नहीं रख रहा हूँ क्योंकि इधर रखूंगा तो इधर से फिर कौन इधर बनाऊंगा तो ज़्यादा दूर पड़ जाएगा, इधर बीच में आ जाएगा, ठीक है ना।
ये हो गया। अब देखिए इधर से 10 से स्टार्ट करेंगे, 10 से इधर घूमते घूमते जाएंगे, 180 यहाँ पे आ रहा था, 180 यहीं पे सीधे में पॉइंट बनेगा। अब इसको सीधे इससे हम लोग क्या करेंगे, इससे इसको मिला लेंगे, इससे हम लोग इसको क्या करेंगे, मिला देते हैं। तो ये हम लोग का मिल गया। जब ये मिल जाता है तो ये पॉइंट से ये इस तरीके से बनेगा और ये क्या हो जाएगा हमारा 180 डिग्री, 180 डिग्री। ये इस तरीके से आपका हमारा बन के आ गया छह का, छह हो गया। अब जे और यहाँ पे झ, ज और झ दो सवाल बचे हुए, उसको भी बता देता हूँ कि वो कैसे बनेंगे और उसके बाद इस चैप्टर को खत्म कर देते हैं। ज वाला सवाल दिया हुआ है 200 डिग्री, कितना दिया हमारा ज वाला, ज वाला दिया हमारा 200 डिग्री, कितना हमारा 200 डिग्री। 200 डिग्री के लिए भी कुछ नहीं करना है, सीधे एक लाइन खींचना है आपको। यहाँ पे एक लाइन खींच लीजिएगा, ठीक है ना, इस साइड से चाहे इस साइड से एक सीधी यहाँ से पॉइंट बना करके एक लाइन खींच लीजिएगा, या लाइन खींचने के बाद दोनों तरफ पॉइंट बना दीजिएगा। पॉइंट बनाने इसलिए क्योंकि ये बीच वाले को मिलाना होता है। यहाँ पे हम लोग रख लिए, गिनती हम लोग इस साइड से स्टार्ट करेंगे। कितने अंश का बनाना है, 200 डिग्री। तो देखिए यहाँ पे बन गया पूरा, यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा तो कितना हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। लेकिन चाहिए कितने डिग्री तक, 200 तक। तो 180 हो गया, अभी 20 की कमी है, तो क्या करेंगे हम लोग, इधर घुमा लेंगे, इधर घुमा लेंगे। और घुमाने के बाद देखिए, घुमाने के बाद गिनती इधर से नहीं स्टार्ट करेंगे, गिनती इधर से नहीं स्टार्ट करेंगे, गिनती को हम लोग क्या करते हैं कि इधर से स्टार्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि पॉइंट 180 का इधर मिला चुके हैं। क्या करते हैं चुके हैं हम लोग, पॉइंट 180 का इधर मिला चुके हैं। एकदम सीधा रखना होता है, ठीक ना, ध्यान रखिएगा, इसको सीधा रखिएगा, ठीक है। पॉइंट 180 का यहाँ पे हम लोग मिला चुके हैं। 180 के बाद देखिए यहाँ पे 10 और यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा 20, ये हो जाएगा हमारा 20, ठीक है ना। 20 होने के बाद इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको मिला देंगे, इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको मिला देंगे। अब देखिए ये 80 था और ये 20 और हो गया, तो ये पूरा इस तरीके से जब बनेगा तो क्या हो जाएगा हमारा 200 डिग्री का कोण, 200 डिग्री का यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा कोण, ये बन करके आ गया ज 200 डिग्री। अब दूसरा एक सवाल बनेगा जिसको बोलेंगे झ, तो झ को भी देख लेते हैं हम लोग कैसे बनाते हैं। तो झ वाले को देखिए यहाँ पे, झ वाला हमारा कितना, हमारा ये यहाँ पे झ वाले को 270 डिग्री, 270 डिग्री का कोण बनाना है झ में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन खींच लेंगे। क्या करेंगे हम लोग, एक लाइन खींच लेते हैं, जस्ट इसमें भी एक लाइन करेंगे, खींचेंगे, ठीक है ना, इस तरीके से एक लाइन खींच लिए, ठीक है। लाइन खींचने के बाद पॉइंट बना लेते हैं, पॉइंट से इंडिकेट करते हैं, और इस बार हम लोग इस साइड रखते हैं, इस साइड रखेंगे। गिनती हम लोग किधर से स्टार्ट करेंगे, इधर से स्टार्ट करेंगे, किधर से, इधर से, ठीक है ना। गिनती किधर से स्टार्ट होगी, क्योंकि इधर से शुरुआत में यहाँ तक तो आएगा तो कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा कितना 80 डिग्री। और 180 डिग्री में, मतलब 180 डिग्री हुआ, 180 डिग्री में कितना जोड़ेंगे 270 होगा, तो 90 और जोड़ना है। तो इसका मतलब इसको क्या करेंगे हम लोग, इस तरीके से घुमा लेंगे और इसको रखेंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा 180 डिग्री, ये हो जाएगा हमारा 180 डिग्री, और उसके बाद 90 और, तो 90 और का मतलब 10 20 30 40। हमने बताया है कि जब दोबारा एक्स्ट्रा, जब 180 से एक्स्ट्रा जाते हैं तो जिधर लाइन होता है उसके जस्ट विपरीत से गिनना स्टार्ट करते हैं।
जिधर लाइन होता है उसके जस्ट विपरीत से। कब? जब 180 से ज़्यादा जाएंगे तब, चांदा में ऐसा होता है, ठीक है ना, चांदे से अगर बनाते हैं तब। तो यहाँ पे देखिए 10 20 30 40 50 60 70 80 90, 90 का मतलब यहाँ पे, और यहाँ का मतलब इस तरीके से इसको हम लोग क्या करेंगे, एक पॉइंट लगा करके इसको यहाँ पे मिला लेते हैं, ठीक है ना। ये मिल गया। जब ये मिल जाता है तो क्या हो जाएगा हमारे, इधर वाला तो 90 डिग्री हुआ, लेकिन ये पूरा कोण जब मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 270 डिग्री। कितना हो जाएगा हमारा 270 डिग्री। और आपको यही बनाना था 270 डिग्री को, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसको बनाना है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, झ वाले का आंसर ये हो जाएगा और ज वाले का आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको बनाना है और इस तरीके से आप कई बार प्रैक्टिस करिए घर पे, आराम से आप इसको बना लेंगे। तो कोड बनाने हमें मतलब कि उम्मीद है कि आप लोगों को आ गया होगा। अगर नहीं आएगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, मैं फिर से इसको बताऊंगा।